केवल पंद्रह दिन में वज़न बढ़ाने के बहुत ही बेहतरीन और असरदार खुराक। नमस्कार दोस्तों, मैं कृतिका राजपूत। जिस तरह से ज़्यादा वज़न कई लोगों की परेशानी का कारण होता है, उसी तरह से कम वज़न भी लोगों की परेशानी का कारण होता है। इसलिए दुबले पतले शरीर को एक फिट शरीर बनाने के लिए एक बेहतरीन खुराक, यानी कि एक डाइट लेकर आए हैं। ये जो डाइट है आपके वज़न को बढ़ाएगी, ना कि आपके मोटापे को। दोस्तों, मोटापे का होना और वज़न बढ़ना दोनों अलग अलग बातें हैं। तो चलिए आइए जानते हैं कि कैसे आप इस खुराक को तैयार कर सकते हैं, ताकि आप भी दुबले पतले शरीर को एक फिट शरीर, हेल्थी शरीर बना पाएँ। दोस्तों, ज़्यादा पतला होना भी शरीर के लिए सही नहीं होता। ये कहीं ना कहीं हमारे शरीर की कमज़ोरी को दिखाता है, साथ ही साथ हमारी Personality को भी कम करता है। और आज के समय में चाहे वो शादी के लिए हो या जॉब के लिए, Personality को ज़्यादा महत्व माना जाता है। और कई बार दुबले पतले शरीर की वजह से हमें कई तरह के रिजेक्शंस का सामना करना पड़ता है। इसलिए आज के बताए गए उपचार को केवल पंद्रह दिनों के इस्तेमाल से ही आप अपने शरीर का वज़न बढ़ाने के साथ साथ आप अपने शरीर की कमज़ोरी को भी दूर कर सकते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कैसे हम इसे तैयार करते हैं। इसे एक बार के तैयार करने के लिए हमें सबसे पहले एक गिलास दूध लेना है और इसी के साथ हमें यहाँ पर लेने हैं दो केले। ये जो केले हैं दोस्तों, बिल्कुल पके हुए होने चाहिए। केले में भरपूर मात्रा में कैलोरीज, कार्बोहाइड्रेट्स और पोटेशियम पाया जाता है, जो कि आपको तुरंत Energy देता है और साथ ही साथ आपके वज़न बढ़ाने में मददगार है। आपको दो केले लेने हैं। इसके बाद आपको दूध के साथ मिलाकर अच्छे से ग्राइंड करना है। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप दो केले खाने के बाद दो ग्लास दूध पी सकते हैं। इसके साथ आपको इस्तेमाल करना होगा ये ये है किशमिश। किशमिश आपको एक से डेढ़ चम्मच लेना है और आपको इसे दूध में डालकर केले में मिलाकर अच्छे से ग्राइंड करना है। ये जो है मिठास का काम करेगी और साथ ही साथ आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। इसके साथ आपको इस डाइट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये बहुत ही सस्ती और वेट गेनर डाइट है। ये जो डाइट है आप देख रहे हैं, ये दो चीज़ें से मिलकर बनेगी। एक है Kale Chane और दूसरा है Soyabean. आपको करना क्या है, लगभग आधी मुट्ठी Kale Chane लेने हैं और उतनी ही मात्रा में आपको Soyabean लेनी है। आपको इसे रात को पानी में डुबो के रख देना है और सुबह तक ये बड़े ही अच्छे तरीके से फूल जाएंगे। Kale Chane और Soyabean प्रोटीन का बहुत बड़ा स्रोत है, जिससे हमारे शरीर में कैलोरीज बढ़ती है और हमारा वज़न बढ़ने में मदद करती है। और वैसे भी इस डाइट को आपने Gym करने वाले और दौड़ करने वाले लोगों को लेते हुए देखा होगा, लेकिन इसका सही से इस्तेमाल कैसे करना है ताकि आपका तेज़ी से वेट बढ़े, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा जो बेहद ही ज़रूरी है। सबसे पहले कि आपको ये सारा एक बार में नहीं खाना। मान लीजिए दिन में आप एक बार में चार रोटी खाते हैं तो आप पहले दो रोटी खा लीजिए, उसके बाद एक से दो घंटे बाद बाकी की दो रोटी खा लीजिए।
इससे आपका खाना भी अच्छे से डाइजेस्ट होगा और आपके शरीर को लगेगा भी। यानी कि आप अगर दिन में तीन बार खाना खाते हैं तो उसी खाने को बराबर बराबर चार हिस्सों में बांटकर चार से पाँच बार में खाएं। साथ ही साथ आपको फास्ट फूड को कम करना होगा, यानी छोड़ना होगा। अक्सर वज़न बढ़ाने के लिए लोग फास्ट फूड खाना शुरू कर देते हैं। इससे आपका मोटापा बढ़ता है, ना कि वज़न बढ़ता है। इससे आपको और भी बीमारियों का सामना करना पड़ता है। और इस डाइट को आपको इस्तेमाल कैसे करना है तो चलिए ये देख लेते हैं। आपको ये भीगे चने और Soyabean अगर आप जॉगिंग करने या Gym करने जाते हैं तो आप इसको जॉगिंग के समय खा सकते हैं और Gym करने के 15 से 20 मिनट के बाद खा सकते हैं, या आप इसे फ्री टाइम में खा सकते हैं, जैसे टीवी देखते समय या घूमते घूमते भी। आपको रोज़ाना इसे एक कटोरी खाना है। दूध और केले के शेक को दिन में दो बार खाना खाने के बीच के टाइम में लेना है। यानी कि मान लीजिए सबसे पहले सुबह आठ बजे खाना खाया है और उसके बाद आप अगला खाना खाएंगे बारह बजे, तो आप इस समय के बीच में दस बजे जो है आप इसको ले सकते हैं। आपको इसी तरह से शाम को भी इसे लेना है, यानी कि दो बार खाना खाने के बीच के टाइम में इसे लेना है। आप चाहे Gym या वर्कआउट के आधे घंटे बाद भी ले सकते हैं। आपको इसका सेवन हर रोज़ इसी तरह करना है। केवल पंद्रह दिन के इस्तेमाल से ही आपको अपने शरीर में बदलाव नज़र आएंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thank you.